अपने घर पे बुलडोजर। बुलडोजर हर चीज का समाधान नहीं है। आप खुद एक बहन है, किसी भाई की बहन है आप, आप किसी पिता की बेटी हैं, आपको तो खुद समझना चाहिए कि आप महिला हैं और आपको एक महिला होने के नाते महिला की बेटी के इंसाफ की मांग को उठाना चाहिए। और Mohit Sharma अपने घर पर बुलडोजर इसलिए चलाने को तैयार हैं क्योंकि Mohit Sharma के घर में भी उसकी बहन है, Mohit Sharma के घर में भी उसकी माँ है। इसीलिए Mohit Sharma जितना प्यार अपनी बहन से करता है उतना ही प्यार देश की हर एक बहन से करता है। खासकर बीजेपी की मंत्री स्मृति ईरानी, वो तो ऐसी मंत्री हैं कि जो महिलाओं की और बेटियों के मामले पे बोलती नहीं है। वो ना तो महिला कभी सदन में बोलती बेटियों के लिए और ना कभी सदन के बाहर बोलती। मैं तो देश की महिलाओं से जानना चाहता हूं कि आपने उस महिला को सदन में तो भेज दिया, क्या वो आपकी आवाज को उठा रही है? आप इस सवाल का मुझे जवाब दीजिए ना। सीधे तौर पर आरोप मुख्यमंत्री पर लगाता हूं जो भारतीय जनता पार्टी के बीजेपी के पूर्व बीजेपी के मंत्री के बेटे को बचाने का काम कर रहे हैं।
कहना है जिस तरीके से उसके साथ जो जो कुछ हुआ उसके बारे में, क्योंकि इस पर अभी तक सभी लोग चुप हैं बीजेपी के नेता।
मैं आपको बीजेपी के नेता तो चुप होंगे ही होंगे। आपने जो बात करी है बीजेपी के नेताओं की, बीजेपी के नेता तो ऐसे लोग हैं और खासकर बीजेपी की मंत्री स्मृति ईरानी, वो तो ऐसी मंत्री हैं कि जो महिलाओं की और बेटियों के मामले पे बोलती ही नहीं है। वो ना तो महिला कभी सदन में बोलती बेटियों के लिए और ना कभी सदन के बाहर बोलती। मैं तो देश की महिलाओं से जानना चाहता हूं कि आपने उस महिला को सदन में तो भेज दिया, क्या वो आपकी आवाज को उठा रही है? आप इस सवाल का मुझे जवाब दीजिए ना। दूसरी बात ये कि Ankita Bhandari का जो मामला है, मैं आपको बता दूं, ये मामला जो कि उत्तराखंड का है, जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मंत्री का बेटा शामिल है, ठीक है ना। तो इसीलिए अब तक जो है आप देख रहे हैं, इसलिए बीजेपी के नेता नहीं बोल रहे। लेकिन वहीं जब दूसरा मामला जो कि अंकिता का ही होता है, जो कि झारखंड का है, ये दूसरी अंकिता है जो कि झारखंड का मामला है, जिसमें कपिल मिश्रा पैसे लेकर पहुंचते हैं उनके घर पर देने के लिए। लेकिन जब मामला Ankita Bhandari का होता है और जिसमें बीजेपी का पूर्व मंत्री का बेटा शामिल होता है तो कपिल मिश्रा जैसे लोग नहीं पहुंचते, मनोज तिवारी जैसे लोग मुंह से नहीं बोलते। लेकिन अगर विपक्ष के राज्य में हुआ होता है तो खूब हंगामा करते हैं। तो मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, चाहे बेटी के साथ गलत चाहे झारखंड में हो, चाहे बेटी के साथ गलत उत्तर प्रदेश में हो, राजस्थान में हो, चाहे उत्तराखंड में हो, देश के नेताओं को हर जगह पे बोलना चाहिए। और देश के अंदर स्मृति ईरानी जी सिर्फ तभी बोलती हैं जब उनकी बेटी के ऊपर आरोप लगे। आप दे स्मृति ईरानी की बेटी के ऊपर लगा दीजिए आरोप, स्मृति ईरानी कल सदन में खड़ी होकर चिल्लाने लग जाएंगी, विपक्षियों पर टिप्पणी करने लग जाएंगी। लेकिन जब बात देश के अंदर उनकी बेटी के अलावा दूसरी बेटियों की होती है तो वो नहीं करती। और दूसरी बात, आपने बीजेपी और आरएसएस की बात करी, आरएसएस के कार्यकर्ता का आपने देखा होगा कितनी अभद्र भाषा में उसने उनके परिवार को लेकर लिखा, और यह भी लिखता है कि बेटी से काम करवाते हैं। अरे आप एक बात मुझे बताइए, आज के देश में बेटियां वो हैं जो बेटों से आगे निकल रही हैं। भारत देश का कोई ऐसा सेक्टर या कोई एक ऐसा क्षेत्र बताइए जिसमें बेटियां काम नहीं करती, बताइए ना आप मुझे। वैज्ञानिक से लेकर औद्योगिक से लेकर प्रौद्योगिक तक, शिक्षा से लेकर स्वास्थ्य से लेकर हर एक चीज में आपको महिलाएं नजर आएंगी। क्या डॉक्टर लेडीज नहीं है? क्या वैज्ञानिक लेडीज नहीं है? आप मुझे बताइए ना। हर एक क्षेत्र में आपको महिलाएं नजर आएंगी, पर्वतारोहिणी के तौर पर आपको महिलाएं नजर आएंगी, अंतरिक्ष में जाने पर महिलाएं आपको नजर आएंगी, हर जगह महिलाएं हैं। तो आप एक बात मुझे बताइए, कोई बाप के अपनी बेटी से काम कराता नहीं, उसके अंदर काबिलियत है, उसके अंदर टैलेंट है तो वो कर रही है।
आप एक बात बताइए, और आप उसके लिए इतनी अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। क्या आपके घर के अंदर कोई बेटी नहीं है? क्या आज भी आप उस बेटी को बेटी को ऐसा समझते हैं कि बेटी सिर्फ घर के अंदर खाना बनाने के लिए बनी है? नहीं, इस देश की बेटी पर्वत पर चढ़ने के लिए भी बनी है, पर्वतारोहिणी बनने के लिए भी बनी है, अंतरिक्ष में जाने के लिए भी बनी है। इस देश की बेटी स्वास्थ्य के लिए भी बनी है, इस देश की बेटी राजनीति में जाने के लिए भी बनी है। बचेंद्री पाल हो, ठीक है ना, चाहे भारत की प्रथम महिला आईपीएस ऑफिसर हो, ठीक है ना, फिर चाहे फिर इस देश के अंदर डॉक्टर्स हो, इंजीनियर्स हो, एडवोकेट्स हो, हर एक क्षेत्र में आपको महिलाएं दिखती हैं आपको आज के दौर में। आप चले जाइए, कोर्ट के अंदर चले जाइए, अस्पताल के अंदर चले जाइए, हर जगह तो महिलाएं हैं। लेकिन इस देश के अंदर महिलाओं के साथ में जिस प्रकार से अपराध बढ़ते जा रहे हैं और देश की सरकारें चुप और मौन हैं।
लेकिन मोहित जी उस बताया जा रहा है उस होटल में कोई वीआईपी आने वाला था उस रात,
वो पता नहीं चला अब तक।
जी, पहली बात तो ये पता कहां से चलेगा?
तो कौन हो सकता है वीआईपी?
अरे भैया, मुख्यमंत्री जी ने तो वहां पर जो है जो तमाम सबूत है उनको छिपाने के लिए तुरंत तो उन्होंने बुलडोजर चलवा दिया। अपराधी के घर पर बुलडोजर नहीं चला, लेकिन पहले उस रिसोर्ट के ऊपर बुलडोजर चल गया। ये तो बताइए ना आप मुझे।
वो तो इसलिए चला ना, अवैध था, अवैध था।
अरे भाई अवैध था, एक बात आप मुझे बताइए ना, योगी जी भी तो अपराधी के घर पे बुलडोजर चलाते हैं, तो आप अपराधी के घर पे बुलडोजर क्यों नहीं चलाए? और अवैध था, सुन लीजिए, अवैध था तो कितने सालों से बना हुआ था, तब अवैध नहीं था?
योगी
तो आप वहां पर पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करने देते। आपने सबूतों को जनता से छिपाने का काम किया है, आपने सत्य को छिपाने का काम किया है, इसीलिए आपने उस पर बुलडोजर चलवाया है। मैं सीधे तौर पर आरोप मुख्यमंत्री पर लगाता हूं, जो भारतीय जनता पार्टी के बीजेपी के पूर्व बीजेपी के मंत्री के बेटे को बचाने का काम कर रहे हैं। आपको बता दूं कि उन्होंने जब शिकायत भी दर्ज करी तो उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई थी। ये भी आपने देखा होगा किस प्रकार से जो वहां का जो और भी जो लोग हैं, वो जब उन वहां अधिकारी जो हैं जब वो बात करने के लिए गए तो उनको कैसे धमकाया भी गया, वो सबके सामने आई हैं वो चीजें।
लेकिन मोहित जी, योगी जी खुद उत्तराखंड के, उन्होंने Ankita Bhandari के लिए ट्वीट भी नहीं किया अब तक।
अरे क्यों करेंगे? अगर यही काम इस देश के अंदर कोई, आपको मैं बता दूं, किसी विपक्ष के राज्य में हुआ होता तो योगी जी ट्वीट करते ना, यही काम किसी मुसलमान ने किया होता तो योगी जी ट्वीट करते ना, क्योंकि इससे हिंदू मुसलमान होता और बीजेपी को वोट मिलता। और अगर विपक्ष के राज्य में होता तो बीजेपी के नेता हाउ हंगामा करते, बजरंग दल सड़कों पर लेटता, विश्व हिंदू परिषद बड़े बड़े जुलूस निकालता, हिंदू परिषद बड़ी बड़ी यात्राएं निकालता, बीजेपी के नेता और मंत्री ट्वीट करते, सड़कों पर फुल हंगामा करते, कहीं सदन का घेराव करते तो कहीं विधानसभा को बंद करते, कहीं एक दिन का राष्ट्रीय शोक करते।
लेकिन जहाँ
लेकिन अगर अब बात बीजेपी के मंत्री के बेटे की आ गई तो भारतीय जनता पार्टी के नेता क्यों बोलेंगे, ये मैं आपको बताता हूं जी।
पार्टी से निष्क्रित कर दिया है ना, पार्टी से निष्क्रित कर दिया है दोनों को
अरे भाई आप एक बात मुझे बताइए, पार्टी से निष्कासित किस किस को करेंगे? सारे के सारे अपराधी, सब के सब जो लोग हैं। अभी नूपुर शर्मा किसकी पार्टी से थी ये बताइए आप मुझे?
बीजेपी।
बीजेपी से पार्टी ने क्या किया? निष्कासित कर दिया। अरे बेटी की तो जिंदगी चली गई। मैं आपसे कहता हूं, Mohit Sharma यहाँ खड़े आप, आपको मैं बता दूं, मैं सरकार को कहता हूं कि मैं सरकार की खिलाफत करना बंद कर दूंगा और सरकार के खिलाफ बोलना बंद कर दूंगा। क्या बीजेपी के अंदर इतना दम है कि वो बीच चौराहे पर उनको फांसी दे?
है भारतीय जनता पार्टी के अंदर इतना दम? बताइए आप मुझे। और आप कह रही हैं कि पार्टी से निष्कासित कर दिया कहीं।
एसआईटी बना के काम जो कर रही है, एसआईटी कह रही है सर्विस देने की बात हुई थी, वो सर्विस देने की बात हुई थी, चार लोग कार से आए थे, ये सब पता लग रहा है, लेकिन कुछ इसमें आगे हो नहीं रहा है।
एक बात आप मुझे बताइए, जब सर्विस देने की बात हुई थी तो ये नहीं पता होगा कि कौन आ रहा था? जब आप उसे रिमांड पे लेंगे लड़के को तभी तो वो बताएगा। आप तो भैया बीजेपी, सुन तो लीजिए, रिमांड पर है, अब आप और मैं अंदर जाकर तो देख नहीं रहे हैं।
पुलिस रिमांड पे है,
अगर उनकी जगह कोई आम आदमी होता तो अब तक उसके साथ रिमांड में वो सब कुछ उगल चुका होता, लेकिन वहां पर तो बीजेपी के पूर्व मंत्री का बेटा है ना। आपने देखा ना नूपुर शर्मा पे क्या कार्रवाई हो गई, ये बताइए आप मुझे।
इसने कहा कि बुलडोजर से
नवीन जिंदल पे क्या कार्रवाई हो गई, ये बता दीजिए आप मुझे।
बुलडोजर से वाहवाही लूटी ना सरकार ने, कहा कि बुलडोजर से न्याय मिल गया।
अरे बुलडोजर से नहीं आए, बुलडोजर तो उस रिसोर्ट पे चला है। मैं आपको कहता हूं Ankita Bhandari के लिए Mohit Sharma अपने घर पे बुलडोजर चलाने के लिए तैयार है। आप मेरे घर पे बुलडोजर चलाइए, लेकिन आप उस बेटी को इंसाफ दीजिए। बताइए ना, है आप में दम? मैं अपने घर पे बुलडोजर चलवाता हूं, उस बेटी के लिए मैं अपने घर पे बुलडोजर चलवाने के लिए तैयार हूं। और बताइए, मैं दोबारा बना लूंगा अपना घर, क्या आप उस बेटी को इंसाफ और न्याय देंगे? मैं आपसे कहता हूं, मैं पाऊंगा अपने घर पे बुलडोजर।
लेकिन वो
बुलडोजर हर चीज का समाधान नहीं है। आप खुद एक बहन है, किसी भाई की बहन है आप, आप किसी पिता की बेटी हैं, आपको तो खुद समझना चाहिए कि आप महिला हैं और आपको एक महिला होने के नाते महिला की बेटी के इंसाफ की मांग को उठाना चाहिए।
लेकिन
और Mohit Sharma अपने घर पर बुलडोजर इसलिए चलाने को तैयार है क्योंकि Mohit Sharma के घर में भी उसकी बहन है, Mohit Sharma के घर में भी उसकी माँ है।
लेकिन एक तरफ कहा जाता
इसीलिए Mohit Sharma जितना प्यार अपनी बहन से करता है उतना ही प्यार देश की हर एक बहन से करता है। और बीजेपी में कैसी बात कर रही हैं आप?
बीजेपी में संस्कार ही है सारे,
क्या अरे कैसी, कुलदीप सिंह सेंगर किसकी पार्टी का था? अरे आपको शर्म आनी चाहिए और आप हंस के दिखाती हैं, थोड़ी तो शर्म करिए आप।
कहा है ना खुद
एक मिनट, आपको थोड़ी सी भी शर्म बाकी है?
बीजेपी वाले तो ये कह रहे हैं ना।
अरे आप अपनी टीआरपी सुन लीजिए, आप अपनी टीआरपी के लिए जो इस प्रकार के सवाल कर रहे हैं कि बीजेपी में संस्कारी हैं, आपको शर्म है?
बीजेपी वाले तो यही कहते हैं ना कि संस...
आप अरे सुनिए, आप एक खुद महिला हैं, आप खुद महिला हैं, आप बेटी के इंसाफ की नहीं बात करेंगी, बीजेपी में संस्कारी हैं।
आपने सवाल सुना पूरा? आपने सवाल सुना? आपने सवाल ही नहीं सुना,
कुलदीप सिंह सेंगर कौन सी पार्टी का था बताइए जरा, वो बलात्कारी है।
आपने सवाल ही नहीं सुना, सवाल ही नहीं सुना।
कैसी बात करिए, शर्म आनी चाहिए। एक महिला होते हुए उस बेटी के इंसाफ की मांग नहीं करती, शर्म आती है।
मोहित जी मेरा
अरे भैया मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं,
मोहित जी
सवाल ये था, सवाल तो पहले सुन ले, सवाल तो सुन ले, सवाल तो सुन ले।
आप जैसे पत्रकार इस देश के अंदर, देश के अंदर महिलाओं के साथ जो दुर्व्यवहार हो रहा है उसका सबसे बड़ा कारण आप जैसे पत्रकार हैं।
सवाल ये था कि एक तरफ बीजेपी कहती है हमारी पार्टी में संस्कारी लोग हैं, लेकिन दूसरी तरफ जहां जहां ऐसी घटनाएं होती हैं वहां बीजेपी से संबंध पाया जाता है।
बीजेपी यही पूछा गया था।
देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, सुन लीजिए, हर जगह बीजेपी के ही नेता शामिल होते हैं और बीजेपी बड़ी नीच और निर्लज्ज पार्टी है।
ये है पूरा सवाल।
बीजेपी के नेता और मंत्री बड़े ही बेशरम हैं। ये ऐसे लोग हैं जब बेटियों के साथ बलात्कार हो रहा है और आप कह रहे हैं कि संस्कारी लोग हैं। अरे बलात्कारी आपकी पार्टी में, डकैती आपके पार्टी में, चोर आपकी पार्टी में, बच्चा चोर आपकी पार्टी में, चकला चोर आपकी पार्टी में, अपने घर की नौकरानी को पीटने वाले आपकी पार्टी में, महिलाओं के साथ उत्पीड़न करने वाले आपकी पार्टी में, सारे गलत करने वाले लोग तो आपके साथ में हैं, तो कैसे सही हुई आपकी पार्टी?
तो फिर तो फिर जो जिस तरीके से निर्भया वाले कांड में हुआ था, ऐसा उत्तराखंड में बंद तो हुआ, लेकिन उत्तराखंड मामले को लोग जो मतलब इस तरीके के क्यों नहीं देख रहे हैं कि इस पर न्याय की डिमांड कर रहे हैं उस तरीके से बीजेपी से।
ज्यादा टाइम
और दूसरा क्वेश्चन,
अरे मैं आपको एक बात, एक चीज मैं बता दूं, सुन लीजिए, कितनी जगह महिलाओं के साथ दुष्कर्म होता है आप जान रहे हैं?
मीडिया में
बड़े बड़े हाईलाइटेड हाल ही के बता दूं, लखीमपुर अभी हाल ही दिन का है, उत्तराखंड हाल ही दिन का है, ठीक है ना। उससे कुछ देर कुछ दिन पहले चले जाएंगे तो आपको नजर आ जाएगा वहां पर जो आपने देखा था हाथरस वाला। तो बेटियों के साथ बलात्कार के मामले, यौन शोषण के मामले, उत्पीड़न के मामले, अत्याचार के मामले आम हो चुके हैं। वो इसलिए क्योंकि सरकार नाकाम है।
लेकिन सरकार दावा करती है महिला सुरक्षा की,
सरकार जो है, सुन लीजिए, मेरे को बोलने दीजिए, आपकी बोलने की हिम्मत नहीं है, आप सिर्फ सरकार के तलवे चाटने का काम कर सकती हैं। मेरे को खुद शर्म आ रही है कि एक महिला होते हुए मैं आपके लिए इस प्रकार की बात बोल रहा हूँ, लेकिन मुझे आपको मैं एक बात बता, सुन लीजिए, आपकी बोलने की हिम्मत नहीं, मैं, मैं बोल देता हूँ, ठीक है ना।
अमित शाह भी दावा करते हैं, अमित शाह भी दावा करते हैं, आपने नहीं सुना होगा।
आपकी बोलने की हिम्मत होती तो शायद आज उन बेटी को इंसाफ मिल चुका होता, ठीक है।
तो मीडिया में चर्चा नहीं हो रही, मेन स्ट्रीम मीडिया में इसकी चर्चा नहीं हो रही, सोशल मीडिया पे चल रहा है।
मीडिया जो है, मीडिया जो है वो दलाल है। मीडिया सिर्फ मोदी जी की वाहवाही दिखाती है। मोदी जी कहाँ से चीते लाते हैं, उनका क्या नाम रखते हैं, मोदी जी कैसे एम्बुलेंस को रास्ता देते हैं, कैसे नहीं देते हैं। मोदी जी की वाहवाही दिखाने का ठेका सिर्फ देश की दलाल और Godi media ने ले रखा है। मोदी जी की बुराइयों को वो बिल्कुल नहीं दिखाएंगे, अंकिता के इंसाफ की मांग वो बिल्कुल नहीं करेंगे। महिला एंकर होते हुए एक महिला के न्याय की मांग ये नहीं करती हैं। मुझे बड़ी शर्म आती है, लेकिन मैं अंकिता के लिए तमाम जो है सरकार से लगातार उसके इंसाफ के लिए इस मांग को करता रहूंगा और इसके लिए अगर मेरे को कुछ खर्च भी करना पड़े, देना भी पड़ेगा, तो Mohit Sharma उससे पीछे नहीं हटेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।